मसीह में आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम लुबना गनी है और मेरा ताल्लुक़ बेदाग कंवारी मरियम कैथोलिक चर्च टोबा टेक सिंह से है। आज बरोज़ जुमा और तेरह नवंबर है। आज की इंजील मुक़द्दस मुक़द्दस लूका के मुताबिक, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका सतारवां बाब छब्बीसवीं से छत्तीसवीं आयत तक बयान। और जैसा नूह के दिनों में हुआ था, उसी तरह इब्ने इंसान के दिनों में भी होगा कि लोग खाते पीते, ब्याह करते और ब्याहे जाते थे। उस दिन तक कि नूह किश्ती में दाखिल हुआ और तूफ़ान ने आकर सबको हलाक किया। या जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते और ख़रीदो फ़रोख्त करते और दरख्त लगाते और मकान बनाते थे। मगर जिस दिन लूत सदूम से निकला तो आग और गंधक आसमान से बरसी और सबको हलाक कर दिया। इब्ने इंसान के ज़हूर के दिन भी ऐसा ही होगा। उस दिन जो कोठे पर हो और उसका असबाब घर में हो, वो उसके लेने के लिए नीचे ना आए, और जो खेत में हो इसी तरह पीछे ना लौटे। लूत की बीवी को याद रखो, जो कोई अपनी जान बचाने की कोशिश करे वो उसे खो देगा, और जो उसे खोए वो उसे बचाए रखेगा। मैं तुमसे कहता हूँ कि उस रात दो एक चारपाई पर पड़े होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। और दो इकट्ठी चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी, दूसरी छोड़ दी जाएगी। उन्होंने जवाब में उससे कहा कि ऐ खुदावंद कहाँ? उसने उनसे कहा, जहाँ कहीं मुर्दाद होगा वहाँ गिद्ध भी जमा हो जाएंगे। इंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन।
सलाम और दुआ से आगाज़ करते हैं। मेरा नाम Fr. Haroon Ilyas OP, मैं Multan Dominican house of formation में को डायरेक्टर को डायरेक्टर का काम कर रहा हूँ और आज की तिलावतें और आज का रिफ्लेक्शन जिस पे हम बात करेंगे नहायत ही पुरमानी और हमारी रूहों के लिए ईमान अफरोज़ है। वो कैसे? आज हम जब पहली तिलावत मुक़द्दस यूहन्ना के दूसरे ख़त में से सुनते हैं तो जो आयत है वो ये है, मुझे उस बात से बड़ी खुशी हुई कि मैंने तेरे फ़र्जंदों में से कई एक को उस हुक्म के मुताबिक चलता पाया जो हमें बाप की तरफ से मिला था। अभी कौन सा हुक्म बाप की तरफ से मिला था, चलें इसको ज़रा देखते हैं। बाप ने हमें हुक्म दिया था कि अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से अपने खुदावंद, अपने खुदा को प्यार कर। और इस हुक्म को, इस शरीयत को खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह पूरा किया? मैं तुम्हें एक और हुक्म अज़ीम देता हूँ जो शरीयत को पूरा करता है, ना कि रद्द करता है। तू अपने सारे दिल, तू अपनी सारी जान, तू अपनी सारी अकल, तू अपनी सारी ताकत से अपने खुदावंद, अपने खुदा को प्यार कर, और इसके साथ ही तू अपने हमसाए से अपनी मानिंद मोहब्बत कर। तो आज जब यूहन्ना इस बात को खोलता है तो वो कहता है कि मैंने, मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैंने तेरे कुछ फ़र्जंद जो हैं वो तेरे हुक्म पर चलते हुए और उसको मानते हुए पाए और मैं खुश हुआ। और आज जब हम ज़बूर देखते हैं 119 तो उसकी पहली दो आयात, मुबारक है वो जो कामिल रफ्तार है और खुदावंद की शरीयत पर चलते हैं। मुबारक है वो जो उसकी शहादतों को मानते हैं और अपने सारे दिल से उसकी तलाश करते हैं, यानी वो जो बदी से रुके रहते हैं। अभी खुदावंद की शरीयत क्या है? खुदावंद की शरीयत खुदा के दस हुक्म, पहले एक खुदा को मानना, फ़क़त उसकी बंदगी और उसी को सजदा करना। दूसरा खुदावंद का नाम बेफ़ायदा लेना, बेफ़ायदा ना लेना। तीसरा खुदावंद का दिन पाक रखना और उसमें बदनी मेहनत का काम ना करना। चौथे माँ बाप की इज़्ज़त करना, और इस तरह बहुत सारे और अहकाम। आज की अंजील जब हम सुनते हैं तो आज की अंजील में जो ज़िक्र है वो हम देखते हैं कि लूत के ज़माने में, लूत के दौर में जो हमने देखा, हमने सुना कि उस वक्त लोग ब्याहे भी जाते थे, ब्याह भी करते थे, लेकिन एक चीज़ की कमी थी। यानी जब ब्याह होते हैं, ब्याहे जाते हैं तो खुशी तो मनाई जाती है, वहाँ नाच और राग तो होता है, वहाँ ज़िंदगी बड़ी खुशी के साथ चल रही है, लेकिन एक चीज़ की कमी थी, और वो क्या थी? वो थी एक दूसरे को कबूल करने की, वो थी एक दूसरे से मोहब्बत ना रखने की, वो थी एक दूसरे के साथ ना चलने की, ना इत्तफ़ाकी की, हसद, नफ़रत और कदूरत की। लोगों के अंदर ये चीज़ थी कि वो नफ़रत करते थे, कदूरत रखते थे, और ज़िंदगी चल रही थी लेकिन मोहब्बत की कमी थी, अपनायत की कमी थी, सुलह की कमी थी, सलामती की कमी थी। और मेरे अज़ीज़ों, वहाँ जब ये सब कुछ था तो फिर क्या हुआ? खुदा की आवाज़ आई कि लूत तू अपना ख़ानदान यहाँ से ले और रवाना हो, क्योंकि मैं इस शहर को, मैं इस कस्बे को, मैं इन लोगों को तबाह और बर्बाद कर दूँगा। मेरे अज़ीज़ों, खुदा के फ़र्जंद, जैसे पहली तिलावत में हमने सुना कि मैंने कुछ ऐसे फ़र्जंद पाए जो तेरे हुक्मों के मुताबिक चलते हैं, तेरी आवाज़ को सुनते हैं और उस पर लब्बैक कहते हैं। और लूत ने उसमें उस पर लब्बैक कहा। नूह ने उसके, नूह के ज़माने में हमने देखा कि जब लोग नाफरमानी करते थे, जब लोग हसद करते थे, जब लोग एक दूसरे से नफ़रत करते थे, और मेरे अज़ीज़ों खुदा ने नूह से कहा कि तू कश्ती बना। और मेरे अज़ीज़ों वो फ़र्जंद जो खुदा की आवाज़ सुनते थे वो उसके साथ चले, वो उसके साथ उस कश्ती में रवाना हुए, और बाकी सारे खुदा ने तूफ़ान के साथ बर्बाद कर दिए, तबाह कर दिए, रुसवा कर दिए। और मेरे अज़ीज़ों वो जो खुदा की आवाज़ सुनते थे वो नूह के साथ कश्ती में थे और कश्ती पानी पर थी और खुदा का फ़ज़ल उन पर था। और इसी तरह मेरे अज़ीज़ों आज मुझे और आपको ये पैगाम मिलता है जब हम आमद के अयाम की तरफ बढ़ रहे हैं, खुशी के एक मौसम की तरफ जा रहे हैं, और हम आइंदा एतवार को जो आने वाला है उससे आइंदा एतवार को हम क्या देखेंगे, यीशु बादशाह की ईद मनाएंगे। खुशी की तरफ हमारा कदम बढ़ रहा है, आमद की तरफ हम जा रहे हैं, खुदा यीशु मसीह का जन्मदिन मनाने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं। लेकिन अगर हम में मोहब्बत नहीं है, अगर हम में उल्फत नहीं है, अगर हम में अपनायत नहीं है, अगर हम खुदा की शरीयत को नहीं सुनते, अगर हम उसके हुक्मों पर अमल नहीं करते, अगर हम उसके बताए हुए असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर नहीं करते, तो हमारी खुशी रायगां है। हमारा ईमान पूरा नहीं है, हमारा ईमान नाकिस है, हमारी सोच हमारे ईमान के साथ नहीं चल रही। तो मेरे अज़ीज़ों आज आएँ, एक दफ़ा फिर तहैया करें, इरादा करें, ताकि हम आमद के अयाम में दाखिल होने से पहले अपने आप को खुशी के लिए, मोहब्बत के लिए और एक दूसरे की अपनायत के लिए अपने आप को तैयार करें, ताकि हम मिलकर हाथों को पकड़कर एक दूसरे के हम खुदा की बादशाहत के लिए रवाना हों और आमद के मौसम में कदम मारें। मसीह हमारे खुदा उनके वसीले से, आमीन।